Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने Keyframe Animation की हेल्प के साथ Aeroplane फ्लाइंग की जो एक Animation है वो यहाँ पे क्रिएट करनी है। और चलिए, इससे पहले मैं एक वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर चुका हूँ Keyframe Animation के रिलेटेड। वो मेरी बेसिक वीडियो थी और इसमें थोड़ी सी एक्सपर्ट लेवल पे आपको चलना पड़ेगा, मगर काफ़ी इजी वे के साथ मैंने इस tutorial में बताया हुआ है कि आप कैसे Keyframe Animation की हेल्प के साथ Aeroplane फ्लाइंग की एक जो Animation है अच्छे से एप्लीकेशन के अंदर क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए, मेरे पास सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है। पहले मैं इसकी आपको वर्किंग दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एनिमेशंस हैं वो अपनी iOS डिवाइसेस के लिए Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने व्यू के अंदर जो स्काई का बैकग्राउंड है वो लिया हुआ है और एक आप Aeroplane की जो इमेज है वो देख रहे हैं जिसकी जो बैकग्राउंड है वो मैंने क्लियर की हुई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बटन लगाया हुआ है येलो कलर का, जिसके ऊपर मैंने लिखा हुआ है स्टार्ट Keyframe Animation. और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो आप Aeroplane की जो फ्लाइंग की पोजीशन है वो देख सकते हैं। तो इसमें मैंने रिपीट ऑप्शन यूज़ की है ताकि Animation जो है वो कंटिन्यूसली चलती जाए। और आप देख सकते हैं किस तरीके से जो प्लेन है वो पहले थोड़ा सा एक्सेलरेट होता है और बाद में थोड़ा सा टिल्ड होता है ऊपर की तरफ और लास्ट में फेड आउट हो जाता है ताकि आपको दिखा पाएँ कि किस तरीके से रियल लाइफ की तरह ही ये Animation जो है ये वर्क करेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से जो मेरा Aeroplane है वो फ्लाई कर रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, यही है हमारी आज की एग्जांपल। प्रैक्टिकली इसे इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड जो एक दो टर्म्स हैं वो बताना चाहता हूँ, क्योंकि आपको पता ही है जितने भी वीडियो ट्यूटोरियल्स मैं अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता हूँ तो उन सभी को प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं थ्योरी के रिलेटेड आपको एक दो टर्म्स ज़रूर बताता हूं ताकि आप गूगल पे इन टर्म्स को सर्च करके इनके बारे में और भी जो नॉलेज है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहला ही जो कंसेप्ट है हमारा वो है Animation. तो Animation जो है हमारा iOS यूज़र इंटरफेस में काफ़ी एक क्रिटिकल पार्ट है।
क्योंकि यही हमारी एप्लीकेशन को एक ऐसी पावर प्रोवाइड करता है जिससे हम जो हमारी एप्लीकेशन को यूज़ करेगा यूज़र, उसकी जो अटेंशन है वो हम पर्टिकुलर एरिया पे एप्लीकेशन के अंदर जो है वो बना पाएंगे। एनिमेशन की हेल्प के साथ आपकी जो एप्लीकेशन है वो और भी पॉलिश्ड नज़र आती है और इसे यूज़ करना काफ़ी इजी हो जाता है। iOS के अंदर हमारे पास काफ़ी सारी APIs अवेलेबल हैं, जहाँ जिसे आप प्री बिल्ट मेथड्स भी कह सकते हैं। उनकी हेल्प के साथ हम एनिमेशन को ईजिली क्रिएट कर सकते हैं। उन्हीं में से सबसे इजी API है U I view dot animate। और चलिए अब बात करते हैं U I view dot animate A P I, जहाँ जिसे आप प्री बिल्ट फंक्शन भी कह सकते हैं। ये सबसे ईजीएस्ट वे है। इसमें आपने करना क्या है, बस किसी भी व्यू की, चाहे वो बटन हो चाहे वो यू आई व्यू हो, कोई भी यू आई एलिमेंट जिसकी एनिमेटेबल प्रॉपर्टीज़ की वैल्यूज़ को आप मॉडिफाई करके एक अच्छे से एनिमेशन जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। इसमें आप एक ही U I view dot animate function के अंदर मल्टीपल एनिमेटेबल प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू को आप मॉडिफाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमारा मेन टॉपिक जो कि है Keyframe Animation. तो बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें होता क्या है, इसमें हम काफ़ी सारी यू आई व्यू की जो एनिमेशन है उनको एक ही फ्लो में करते हैं, या फिर आप कह सकते हैं अगर आपके पास सीक्वेंस ऑफ सब एनिमेशंस अवेलेबल हैं तो उन्हें आप कंबाइन कर सकते हैं एक लार्ज कम्प्लेक्स एनिमेशन में। इसकी दो प्रॉपर्टी सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है विद रिलेटिव स्टार्ट टाइम और दूसरा है रिलेटिव ड्यूरेशन। रिलेटिव वर्ड इसलिए हम यूज़ करते हैं क्योंकि ये दोनों ही प्रॉपर्टीज़ परसेंटेज में काम करती हैं। जितनी ड्यूरेशन के लिए एनिमेशन होगी उसका कुछ परसेंट जो है वो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो सबसे पहली है विद रिलेटिव स्टार्ट टाइम। इसका मतलब है, कितने टाइम, कौन से टाइम पे जो है वो एनिमेशन जो है वो स्टार्ट होगी, और रिलेटिव ड्यूरेशन है कि कितनी लेंथ होगी। अगर हम टोटल लेंथ सपोज एनिमेशन की टोटल ड्यूरेशन 10 सेकंड्स कहते हैं और रिलेटिव ड्यूरेशन हम 5 सेकंड्स कहते हैं, तो वो 5 सेकंड के लिए जो है वो होल्ड करेगी। अगर हम ड्यूरेशन बढ़ा देते हैं, 20 कर देते हैं, तो रिलेटिव ड्यूरेशन ऑटोमेटिकली 50% 10 सेकंड्स के लिए हो जाएगी। आपको पता होना चाहिए जो रिलेटिव है वो परसेंटेज में काम करती है। आप इसको और भी जो है एलेबोरेट कर सकते हैं, गूगल पे सर्च कीजिए, इसके बारे में और भी जानिए। जब हम प्रैक्टिकली इस एप्लीकेशन को इम्प्लीमेंट करेंगे, मैं साथ के साथ आपको और भी जो है इनके रिलेटेड जो है इंफॉर्मेशन दूंगा। तो चलिए, ये तो थी बातें थ्योरी के रिलेटेड, किस तरीके से कंसेप्ट जो है हमारे काम करते हैं। अब हमने प्रैक्टिकली इस एप्लीकेशन को इम्प्लीमेंट करना है। प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने के लिए मैं सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को क्लोज़ कर देता हूँ। बिल्कुल फ्रेश प्रोजेक्ट के साथ यहाँ पे काम करते हैं। प्रोजेक्ट, अब हमने सिंगल व्यू ऐप को डेवलप करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी नेम आप देना चाहते हैं वो यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपने अकॉर्डिंगली जो है वो एक नेम रख देता हूँ, Keyframe Animation Aeroplane. और बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे वो हम करेंगे स्विफ्ट। अब हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब हमने लैपटॉप के अंदर जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे आपने एक फोल्डर क्रिएट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे एक फ़ोल्डर क्रिएट कर देता हूँ ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो मैंने एक फ़ोल्डर क्रिएट कर दिया है और इसके अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट जो है वो मैंने क्रिएट कर दिया है। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो प्रोजेक्ट मेरा क्रिएट हो चुका है और अगर बिल्ड सेटिंग्स के अंदर देखें तो जो स्विफ्ट का वर्जन है वो है 5, और अगर बात करें XCode की तो ये है 10.2.1, और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो यहाँ पे ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस करने से पहले तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो डेली अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो सोल्यूशन है वो जितनी जल्दी हो सके आपको दे पाएँ। तो अब आपने सबसे पहले इस असेस्ट फोल्डर के अंदर जो हमारे इमेजेस थी, जैसे एरोप्लेन की इमेज और उसके बाद में स्काई की इमेज, तो वो हमें इंपोर्ट करनी पड़ेगी यहाँ पे। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ये है हमारी स्काई विद क्लाउड और यहाँ पे जो इमेज है वो है एरोप्लेन की, जिसका बैकग्राउंड मैंने जो है वो सारा क्लियर किया हुआ है। इन दोनों को हमने सेलेक्ट करना है और इन्हें ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस तरीके से। आप देख सकते हैं मेरे दोनों ही इमेजेस जो हैं प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो आ चुकी हैं। अब हमने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में जाना है और अपनी एप्लीकेशन का जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे रेडी करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे सर्च करूँगा इमेज और इस इमेज व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा यहाँ पे कुछ इस तरीके से। और उसके बाद में आपने यहाँ पे एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के थ्रू जो एरोप्लेन वाली इमेज है वो लगा के देख लेनी है, इस तरीके से आपने लगा देना है। अब मैं ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे सर्च करूँगा बटन और इस बटन को भी ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पे। अब हमने इसकी हाइट एंड विड्थ जो है वो इंक्रीज़ कर देनी है, चलिए इस तरीके से कर दें। अब हमने इस बटन का जो बैकग्राउंड कलर है वो सेट करना है, तो मैं यहाँ पे येलो कलर कर देता हूँ। जो बटन है उसके ऊपर मैं लिख देता हूँ स्टार्ट Keyframe Animation और यहाँ पे इसका जो फॉन्ट है वो मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंगली जो है वो सेट कर सकते हैं। और जो इसका स्टाइल है वो मैं यहाँ पे बोल्ड कर देता हूँ, डन। और उसके बाद में यहाँ पे जो कलर है, टेक्स्ट का कलर, वो ब्लैक कर देता हूँ। चलिए दोनों ही यूआई एलिमेंट्स हमारे रेडी है। अब इनके ऊपर हमने कंस्ट्रेंट्स अप्लाई करने हैं। उसके लिए सबसे पहले इमेज को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से ऐड न्यू कंस्ट्रेंट्स, यहाँ पे हमने चेक बॉक्स को अनचेक करना है, टॉप, लीडिंग, ट्रेलिंग और यहाँ पे हाइट। इस तरीके से चार कंस्ट्रेंट्स अप्लाई करने हैं। अब हमने इस बटन को सिलेक्ट करना है सेम वे के साथ, टॉप, लीडिंग, ट्रेलिंग और यहाँ पे हाइट। इस तरीके से चारों कंस्ट्रेंट्स आप ऐड कर दें। अब हमने आ, इस इमेज का आईबी आउटलेट और इस बटन का आईबी एक्शन दोनों ही क्रिएट करने हैं, तो उसके लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर, उसी की हेल्प लूँगा। तो चलिए यहाँ पे असिस्टेंट एडिटर में चलते हैं। आप देख सकते हैं साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप क्लियरली देख पाएँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो यहाँ पे क्लास ओपन हुई है वो है व्यू कंट्रोलर क्लास, तो इसमें हम इस इमेज का आईबी आउटलेट क्रिएट करते हैं। तो करना बड़ा सिंपल है आईबी आउटलेट क्रिएट करने के लिए आपको कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है कुछ इस तरीके से। और इस इमेज का जो नेम है वो मैं यहाँ पे रख देता हूँ माई एरोप्लेन इमेज। नेम आप कोई भी रख सकते हैं, बस कोडिंग के अंदर आपको सेम नेम जो है रेफरेंस के लिए यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं इसे कनेक्ट कर देता हूँ। अब हमने व्यू डिड लोड के बाद इस बटन का जो आईबी एक्शन है वो क्रिएट करना है, तो उसके लिए फिर से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप, और नेम आप कोई भी रख सकते हैं आईबी एक्शन का। मैं यहाँ पे रख देता हूँ स्टार्ट Aeroplane Animation और इसे भी हम जो है कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए आप देख सकते हैं मेरा IB outlet and IB action दोनों ही यहाँ पे क्रिएट हो चुके हैं। अब हमने फिर से स्टैंडर्ड एडिटर में जाना है, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं, व्यू कंट्रोलर क्लास में चलते हैं, यहाँ पे फाइल में इसको सेव करते हैं। और अब हमने कोडिंग करनी है ताकि हम जो एनिमेशन वाला इफ़ेक्ट है वो इस एप्लीकेशन के अंदर जो है वो ला पाएँ। तो आपको पता ही है हमने Keyframe Animation यूज़ करनी है और इसमें हम जो चार की फ्रेम्स हैं वो यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे अब कोडिंग शुरू करते हैं। कोडिंग बड़ी सिंपल है। सबसे पहले व्यू डिड लोड के अंदर जो बैकग्राउंड इमेज थी स्काई विद क्लाउड की, वो सेट कर देते हैं। उसके लिए हम करेंगे कोड लिखेंगे self dot view dot layer dot content equal to U I image को यूज़ करेंगे। नेम्ड पैरामीटर के अंदर डबल कोट के अंदर जो हमारी इमेज का नेम था यहाँ पे स्काई विद क्लाउड ये लिखेंगे। तो इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे स्काई विद क्लाउड। चलिए, और इसको कन्वर्ट कर देते हैं सीजी इमेज में इस तरीके से। अब हमारा जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पे लग चुका है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप इसको एक बार रन करके देख लें किस तरीके से ये निकल के आता है हमारी एप्लीकेशन के अंदर। तो इसको अभी के लिए हम चलने देते हैं और यहाँ पे बाकी कोडिंग करते हैं। अब हमने जो प्लेन की ओरिजिनल इमेज है उसका जो सेंटर है उसको हमने यहाँ पे स्टोर करवाना है। ओरिजिनल प्लेन सेंटर मैंने एक कांस्टेंट जो है वो लिया है और उसको पास कर दिया है हमने इमेज का सेंटर। और उसके बाद में अब हमने अपना जो फर्स्ट की फ्रेम है वो लेना है। तो फर्स्ट की फ्रेम की कोडिंग के लिए मैं यहाँ पे लिखूँगा U I view dot animate key frame इस तरीके से। ड्यूरेशन जो होगी वो होगी 3.5 सेकंड्स के लिए। डिले हमने कोई नहीं यूज़ करना तो 0.0 कर देते हैं। और ऑप्शन के अंदर हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से यूज़ करेंगे डॉट रिपीट। चलिए हमारा जो सिमुलेटर है वो भी रेडी है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखिए जो बैकग्राउंड है वो हमने सेट की थी व्यू के साथ, तो देखना ये है कि क्या वो यहाँ पे प्रॉपरली आती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड प्रॉपरली जो है वो आ चुकी है। इसको स्टॉप कर देते हैं। चलिए आगे हमने एनिमेशन वाला ब्लॉक जो है वो यहाँ पे आ, क्रिएट करना है। कंप्लीशन में हम करेंगे यहाँ पे आ, नील करेंगे। तो यहाँ पे जो आ, एनिमेट की फ्रेम्स हैं वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिए हैं। तो मैंने ये पहले लिख दिया था, इसको मैं कट कर लेता हूँ, इसके अंदर लिखता हूँ। यहाँ पे हम जो पहला की फ्रेम है वो ऐड करेंगे। तो पहला की फ्रेम ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ U I view dot add key frame और विद रिलेटिव स्टार्ट टाइम जो है वो हम लिखेंगे ज़ीरो।
और रिलेटिव ड्यूरेशन जो है वो हम लेंगे 0.25। कहने का मतलब 25% जो है वो हमारा की फ्रेम फर्स्ट जो है वो यहाँ पे रन होगा। तो अब हमने यहाँ पे जो एनिमेशन वाला ब्लॉक है उसमें लिखना है सेल्फ डॉट माई एरोप्लेन, उसका जो सेंटर एक्स की वैल्यू है वो इंक्रीज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं प्लस इक्वल टू कर देता हूँ, कितना हमने प्लस करना है 175, और उसी वे के साथ माई एरोप्लेन इमेज की सेंटर की जो वाई की वैल्यू है वो हमने डिक्रीज़ करनी है ताकि एरोप्लेन थोड़ा ऊपर की तरफ जाए। तो यहाँ पे मैं 30 जो है वैल्यू इसकी डिक्रीज़ कर देता हूँ। चलिए इस तरीके से अब हमने यहाँ पे आ, अपना जो सेकंड है की फ्रेम वो यहाँ पे ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेकंड की फ्रेम। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ रिलेटिव ड्यूरेशन होती है हमेशा परसेंटेज टोटल का। अगर यहाँ पे मैंने 25% निकाला है तो आप देख सकते हैं अगर यहाँ पे वन होता तो उसका 0.25 सेकंड्स के लिए ये वाला फ्रेम जो है वो रन होगा। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ 3.5 है और यहाँ पे हमने 25% जो है वो इसको दिया है टाइम पहले की फ्रेम को। अब हमने सेकंड की फ्रेम में कोडिंग करनी है तो वो भी बड़ी सिंपल है। वो वहाँ पे फिर से ऐड करेंगे एक नया की फ्रेम। अब हमने जो रिलेटिव स्टार्ट टाइम है वो करना है 0.1 इस तरीके से, और रिलेटिव ड्यूरेशन हमने लेनी है 0.4, और एनिमेशन वाला जो ब्लॉक है उसमें हम कोडिंग करेंगे। एरोप्लेन को थोड़ा सा किसी पर्टिकुलर एंगल पे टिल्ट करेंगे, उसके लिए ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी को यूज़ करेंगे, सी जी ए अफाइन ट्रांसफॉर्म यहाँ पे फंक्शन यूज़ करेंगे। उसमें हमने रोटेशन एंगल प्रोवाइड करना है तो उसके लिए हम करेंगे माइनस डॉट पाई और उसको डिवाइड करेंगे 8 के साथ। तो ये एक पर्टिकुलर एंगल बनेगा जिससे एरोप्लेन थोड़ा सा टिल्ट करेगा हमारा। तो अगर मैं आपको दिखाऊं तो फिर से रन करके आपको दिखा देता हूं कि सेकंड की फ्रेम पे हमारी जो एनिमेशन है वो किस तरीके से चलेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा टिल्ट किया इसने। इसके आगे हमने जो अब कोडिंग करनी है वो करनी है थर्ड की फ्रेम के लिए। तो थर्ड की फ्रेम भी यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो ये मैं जस्ट कमेंट करने कमेंटिंग के लिए यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ ताकि आपको पता चल पाए कि थर्ड की फ्रेम कहाँ से शुरू हो रहा है। तो यहाँ पे करेंगे U I view dot add keyframe, फिर से जो रिलेटिव स्टार्ट टाइम है वो करना है 0.25 और जो रिलेटिव ड्यूरेशन है वो रखनी है 0.25 और एनिमेशन वाले ब्लॉक के अंदर अब हमने कोडिंग करनी है तो उसके लिए माई एरोप्लेन की जो सेंटर एक्स की जो वैल्यू है वो हमने इंक्रीज़ करनी है यहाँ पे।
वो हम करेंगे 200। इसी वे के साथ माई एरोप्लेन की जो सेंटर की जो वाई की वैल्यू है वो भी हम करेंगे यहाँ पे माइनस करेंगे, सॉरी इसको प्लस नहीं करना है, इसको माइनस करना है ताकि एरोप्लेन ऊपर की तरफ जो है वो जाए। और उसकी अल्फ़ा प्रॉपर्टी जो है वो ज़ीरो करनी है ताकि वो थोड़ा सा फेड होता हुआ नज़र आए और लास्ट में बिल्कुल गायब हो जाएगा। आप देख सकते हैं थर्ड की फ्रेम की जो कोडिंग है वो मैंने कर दी है। इसको मैं एक बार रन करके आपको दिखा देता हूँ कि थर्ड की फ्रेम से कैसा इफ़ेक्ट पड़ा हमारी एप्लीकेशन के अंदर। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मेरी जो एरर है वो आ चुकी है। इसको मैं देख लेता हूँ किस वजह से जो एरर है वो आई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आ, ओपन करते हैं इसको, और जो मैंने यहाँ पे थर्ड की फ्रेम लिया था वो मैंने आ, मेन अपना जो ब्लॉक था उससे बाहर लिख दिया था। तो कंप्लीशन से पहले यहाँ पे लिखना था, जहाँ पे हमारा सेकंड की फ्रेम जो है वो बंद हुआ था, उसके बाद हमने यहाँ पे पेस्ट करना है। और अब मैं इसको रन करता हूँ और अब देखते हैं किस तरीके से ये वर्क करती है कोडिंग। तो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, आप देख सकते हैं किस तरीके से फेड होता हुआ नज़र आया है एरोप्लेन। अब हमने चौथा की फ्रेम जो है वो यहाँ पे ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ चौथा की फ्रेम। तो यहाँ पे चौथे की फ्रेम में हमने क्या करना है, लिखना है U I view dot add key frame. और बड़ा ही सिंपल है कोड इसमें। इसमें हमने स्टार्ट जो रिलेटिव स्टार्ट टाइम है वो लिखना है 0.51 और ड्यूरेशन 0.01। और यहाँ पे जो हमारा एनिमेशन वाला ब्लॉक है उसमें हमने जो भी हमने ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई की थी, जो यहाँ पे ट्रांसफॉर्म एंगल हमने प्रोवाइड किया था, इसको हमने फिर से अपनी ओरिजिनल पोजीशन में लेके आना है एरोप्लेन को। तो उसके लिए मैं यहाँ पे ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी में एक यूज़ करूँगा डॉट आइडेंटिटी। डॉट आइडेंटिटी का मतलब है ये अपनी ओरिजिनल कंडीशन में जो है वो आ जाएगा एरोप्लेन, क्योंकि हमने उसे किसी एंगल पे रोटेट किया था तो दोबारा से जिस एंगल से रोटेट करना शुरू किया था उसी एंगल पे हमने उसे लेके आना है। और इसका जो सेंटर है वो हम यहाँ पे सेट करेंगे। अब हमने यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू पास करनी है। एक्स की वैल्यू 0.0 और वाई की वैल्यू हम यहाँ पे देंगे, जो प्लेन की ओरिजिनल सेंटर था वहाँ से उठाएंगे वाई की वैल्यू। चलिए तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कोडिंग हमारी बिल्कुल हो चुकी है। तो फोर की फ्रेम्स हमने यहाँ पे यूज़ किए थे। आप चाहे तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी कोडिंग पहले नोट डाउन कर सकते हैं। अब आप यहाँ से लेके यहाँ तक वीडियो को पॉज करके फर्स्ट की फ्रेम की कोडिंग नोट डाउन कर सकते हैं। अब आप सेकंड की फ्रेम की, थर्ड की फ्रेम की और लास्ट में फोर्थ की फ्रेम की जो वैल्यू है वो यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ पे हमने y की वैल्यू लेनी है तो इस तरीके से आप डॉट वाई भी जो है वो लिख दें, क्योंकि हमने इसको y को असाइन करना है। तो फ्रेंड्स हमारा जो कोड है बिल्कुल रेडी है। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी हमने यहाँ पे रेडी कर दिया है पहले ही। अब हम इस एप्लीकेशन को बिल्ड एंड रन करेंगे और देखेंगे किस तरीके से वर्क करती है ये सिमुलेटर के अंदर। तो मैं इसको बिल्ड एंड रन करता हूँ। तो आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग मेरी शुरू हो चुकी है और बिल्ड इसका विदाउट एनी एरर यहाँ पे बन चुका है। एप्लीकेशन रन हो चुकी है सिमुलेटर के अंदर। अब हमने इस बटन पे क्लिक करना है स्टार्ट Keyframe Animation पे और देखना है किस तरीके से इसकी आउटपुट जो है वो निकल के आती है। तो देखिए मैंने जैसे ही इस पे क्लिक किया तो एरोप्लेन उड़ना बिल्कुल शुरू हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने रिपीट ऑप्शन यूज़ की थी जिससे हमारी जो एनिमेशन है वो बार बार यहाँ पे एग्जीक्यूट होगी और आप देख सकते हैं कितने अच्छे वे के साथ जो हमारा एरोप्लेन है वो यहाँ पे फ्लाई कर रहा है स्काई में। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की एग्जांपल जिसमें आपने सीखा कैसे आपने Keyframe Animation को यूज़ करना है ताकि आप सब एनिमेशंस को जो है कंबाइन कर पाएँ एक लार्ज कम्प्लेक्स एनिमेशन की फॉर्म के अंदर, मगर वो भी ईजिली। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।